हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है best in market की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Vodafone Idea शेयर के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम रेगुलर आपके लिए ऐसी वीडियोज़ लेकर आते रहते हैं। वहीं आपके लिए एक बोनस है, आप हमारे कम्युनिटी टैब में ये चीज़ हमेशा अपडेट्स पाते रहेंगे जो निफ्टी के डेली लेवल्स होते हैं। आप अगर हमारे चैनल के कम्युनिटी टैब को चेक करते हैं तो उसमें आपको रेगुलर चार्ट्स मिलते हैं जिसमें जो लेवल दिए गए हैं वो बहुत ही एग्जैक्ट लेवल है। उन लेवल को आप स्ट्रिक्टली फॉलो कर सकते हो। आपके साथ मैं ये स्क्रीनशॉट शेयर कर रहा हूँ, आप इस स्क्रीनशॉट को ध्यान से देखो। इसमें मैंने मेंशन किया है कि बिलो 171 मतलब 17,171 के नीचे आपको एक अच्छा खासा पैनिक देखने को मिलेगा। और वहीं अगर मैं आपको निफ्टी के चार्ट पर ले चलता हूँ तो ये देखो एग्जैक्टली ये है आपका 17,171 का लेवल और इसके नीचे एक बूम। तो इस तरह के लेवल्स आपको पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना पड़ेगा। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको लेवल मिलते हैं, इन लेवल को आप कॉपी कर लीजिए और इन्हीं के बेसिस पे आप डेली इंट्राडे में ट्रेड कर सकते हैं। अब चलते हैं Vodafone आइडिया की न्यूज़ के ऊपर। तो दोस्तों, आप जैसे कि देख सकते हो आज के दिन Vodafone आइडिया में करीब करीब तीन परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिल रही है। वहीं अगर मैं पिछले पाँच दिनों की बात करूँ तो पिछले पाँच दिनों में आप करीब करीब तेरह परसेंट डाउन देख रहे हो इस स्टॉक को। वहीं अगर वन ईयर की बात करूँ तो इसमें आपको फोर्टी थ्री परसेंट का अपमूव देखने को मिल रहा है। लेकिन फिर भी इसमें स्विंग खेलने के लिए बहुत अच्छा मौका मिला है। मैंने आपको पिछले भी पिछली बार भी बताया था, जहां पर आपने दस रुपए पे इसको बाई करके सोलह रुपए पे सेल किया होगा। अब यहाँ पर क्या सीन बनता है, चलो एक बार फिर से चार्ट्स पर ले चलता हूँ। यहाँ पर चार्ट्स पर आप देखो एक बहुत मस्त सा करेक्शन आपको दिखाई दे रहा है। मैंने आपको अपनी पुरानी वीडियोस में भी बताया था कि Vodafone आइडिया को आप दस रुपए पर बाई कर सकते हो। ये वाले लेवल पे मैंने आपको बताया था, क्योंकि यहाँ पर एक कंसोलिडेशन आपको देखने को मिला था और जब ये कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट मिला तब आपने करीब करीब सोलह रुपए, जो मेरा टारगेट था वो सोलह रुपए था, गया तो ये और भी ऊपर सत्रह रुपए के अप्रॉक्स में गया था, लेकिन उससे पहले ही हमने प्रॉफिट बुक कर लिया था सोलह रुपए में ही। तो ये तो खैर बात हो गई पहले की, लेकिन अब इस पे क्या सीन बन रहा है हमें ये देखना है। आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक बहुत मस्त सा बेस है। ये जो एक जोन है करीब करीब दस रुपए से आठ रुपए के बीच का, ये एक बहुत बढ़िया बेस जोन है इसके लिए। अब यहाँ पर ये स्टॉक अपने हाई से करीब सत्रह रुपये का इसने जो हाई मारा था, यहाँ से एक गिरता चला आ रहा है। अब इसमें आप स्विंग तो फिर से खेलना चाहते हो, मुझे ये चीज़ अच्छे से समझ में आ रही है, लेकिन आप किस लेवल पे इसको बाई करोगे जहाँ से आपको स्विंग मिलेगा, तो उसके लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अब देखो ये जिस जगह पर अभी आया है, जहाँ पर आज के दिन इसने सपोर्ट लिया है, वो करीब करीब चौदह रुपये का, एग्जैक्ट चौदह रुपये का लेवल है जहाँ पर इसने सपोर्ट लिया है। तो एक बार हम लोग फिबोनाची भी लगाकर देख लेते हैं कि इसमें क्या लेवल्स निकल के आते हैं स्विंग लो से स्विंग हाई की तरफ। यहाँ पर देखो जो स्विंग लो है वो ये वाला पॉइंट है, स्विंग हाई ये वाला पॉइंट है। अब हम इन्हीं लेवल्स पे फिबोनाची लगाएंगे, तो फटाफट से फिबोनाची लगा के देख लेते हैं क्या सीन बन रहा है। तो यहाँ पर आप देखो फिबोनाची हम लगाते हैं, फिबोनाची के थ्रू आपको देखकर एक बहुत मस्त सी चीज़ देखने को मिलेगी जहाँ पर इसने सपोर्ट लिया है, वो फिबोनाची का सपोर्ट लेवल है चौदह रुपये का। ये चीज़ समझ में आई आपको कैसे फिबोनाची वर्क करता है।
तो अब आप देखो कि इसमें जो आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है, आप चाहो तो यहाँ पर चौदह रुपये पे एक स्विंग के लिए खेल सकते हो, चौदह रुपये पे आपको मिले तो यहाँ पर आप ले सकते हो, लेकिन चौदह रुपये से ज़्यादा सेफ पोजीशन आपके लिए तेरह रुपये दस पैसे की होगी। क्यों? क्योंकि अभी ये एक बहुत प्रेशर के साथ गिर रहा है तो ये आने वाले दिनों में भी एक दो रेड कैंडल बना सकता है यहाँ पर, और आपको तेरह रुपये का जो लेवल है वो देखने को मिल सकता है, उसके बाद ही इसमें स्विंग देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप तेरह रुपये पे बाई करते हो तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि जो आपके स्टॉप लॉस होंगे वो बारह रुपये स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस होगा आपका, बारह रुपये स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस होगा। बारह रुपये बाईस पैसा यहाँ दिखाई दे रहा है, लेकिन हम थोड़ा सा बफर देकर नीचे की तरफ स्टॉप लॉस लगाते हैं, इसलिए बारह रुपये स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रहेगा। और आप तेरह रुपये से एक अच्छा खासा SWING TRADE इसमें देख सकते हो, मतलब तेरह रुपये से बारह रुपये के बीच में जितना भी आपको मिलता है आप यहाँ पर एक्यूमुलेट कर सकते हो और फिर यहाँ से आप एक रिवर्स स्विंग देख सकते हो। मैं फिर से आपको एक चीज़ ये बता दूं कि Vodafone आइडिया का जो ये स्टॉक है ये एक तरह से पेनी शेयर है। आप देख सकते हो कि ये चौदह रुपये का है, इसमें जो मोमेंटम मिलेगा आपको वो इसी तरह का मिलेगा, करीब तीन परसेंट डाउन, कभी दो परसेंट ऊपर, कभी चार परसेंट डाउन, इस तरह का मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो इसलिए इसमें एंट्री और एग्जिट दोनों पे आपको बहुत अच्छा खासा ध्यान रखना है। तो अगर आप तेरह रुपये पे बाई करते हो तो आप कहाँ तक का लेवल एक्सपेक्ट करोगे? दोस्तों आप पहला लेवल एक्सपेक्ट करोगे वापस से सत्रह रुपये का। अगर ये स्टॉक सत्रह रुपये को टच करता है या क्रॉस करता है तो आप अपने एसएल को साढ़े पंद्रह रुपये के करीब लाकर रख देना। जैसे ही ये स्टॉक अपने सत्रह सत्रह रुपये मतलब जो हाई है उसको टच करता है, आप अपने एसएल को, जो एसएल आपने पहले बारह रुपये का लगाया था उसको साढ़े पंद्रह रुपये सीधे ट्रेल कर लेना, जिससे आपका प्रॉफिट आपके घर साथ जाए। क्योंकि अगर यहाँ पर ये वापस से दोबारा आपको रेजिस्टेंस लेता हुआ दिखाई देता है तब आप साढ़े पंद्रह रुपये पे एग्जिट कर देना। तो दोस्तों ये सीन बन रहा है Vodafone आइडिया में। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो छोटी थी लेकिन हेल्पफुल रही होगी। आपने अगर हमारे पुराने वीडियो से पैसे बनाए हैं या आपको हमारे लेवल्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।